नमस्कार दोसों आप शुभी का बहुत बहुत श्वागते दोसों केशे हैं आप शुभी उमीद करते हैं कि बगवान शुरी ग्रेंच जुक्या शुर्बाशी आप शुभी बहुत एच्छे होंगे अपने घर में मंगल मैश सुद्धी में होंगे जिहां दोसों दोसों आप शुभी को बता दें कि अब आपका एक और नया अश्र में आ चुका है अब आप शुभी के लिए जुनकाल में बहुत ये अच्छे खुश खबरी भगवान ग्रेंट्श के अशिरवाश्य आपको प्राप्त होने वाले हैं जिया दोसों आपको बता दें कि आज शाम के पांच बजे के बाद आप शुभी के जुनकाल में आपको पांच नए शुभ समचार मिलने वाले हैं जिया दोसों आप शुभी को बता दें कि भगवान आपको बहुत बड़ी चीज देने वाले हैं जिनें पाकर आप खुशी से बिलकुल ही गदगद हो जाएंगे जियां दोसों बशर्ती अब आपकी जरुत होती है कि इन शबी चीजों को बिलकुल ही प्रेम भावशे लेने का जियां दोसों कि दोसों बहुत शारी से जातक होते हैं कि चीजों को शुनते ही कुशी से उचलने पड़ते हैं और ढिंडोरा पिटने लगते हैं लेकिन दोस कारियों में आपको कारी करना है और कौन से चीजों को लेकर आपको बिलकुल ही शावधान रहना है दोसों और इन शबी की जानकारी आज कि वीडियो में हम पूरे विस्तारशी क्रों की गोशर पर निर्मित बताए हैं तो दोसों वीडियो को अंत तक आप जरूर देखिए बातों को अब बिलकुल भी मजाग मत समझेगा कि दोस्तों बगवान चाहे तो क्या नहीं कर शकती जो उनकाल में अपने सबी वकतों को वे छण में 0- 100 तक पहुँशा सकते ही यह उनकी माया है जिया दोस्तों बस हमें यह करना है कि अच्छे कर्म करना है जिया दोस्तों और जब भगवान का शमय आता है तो दोस्तों वह किशी ना किशी रूप में हमें उनका परिणाम देही देता है जिया दोस्तों और वह शमय अब आच चुका है जब आपके शारी दुखों का अंत होने वाले हैं और जो भी दुख के परिस्तितियों से आप ग कार की शुक्ष मदाएं आपको मिलना शुरू हो जाएंगे जिहा दोस्तों आप शुभी को बता दे कि अब आपके जिंदगी में कुछियों की बारिश होने वाली है जिहा दोस्तों आपको बता दे कि इंसान सची शरदाशी भगवान पर बिश्वास करता है तो दोस्तों बात हमने आपको पिछले भी कई वीडियो में बताए हैं लेकिन दोस्तों आप शुवी को बता दें कि सच्ची शर्दा होना शब्शे बड़ी चीज है क्यों दोस्तों विश्वा सच्ची शर्दा वो चीज है जिन से हम पत्थर में भी भगवान को प्राफ्ट कर शकते हैं ज आप शेपी को आव शिरुआबत होगा लेकिन दोस्तों आप श्रमएन बातों को ढ Made ईडोरा पिट पिटते हैं तो दोसदों वह हैं आपकी जुनकाल के बुरी-플र की शुरूवात होती है दोर की शुरुवात होती है आपके दुश्मन आपशी इर्षया लुवेक्ती आपके शर्चाई जानकर वे पहले ही आपसे इर्षया करने लगते हैं और आपके कारियों में बिग्न बदाएं किश्पर कर आई उनके लिए तैयारिया करने लगते हैं तो दोसुं ये बात बिल वान श्री ग्रेश जी के शितपाशी आज शाम पांच बज़े के बाद आपके जुनकाल में वह पांच बड़ी शुव समचार कौन-कौन शी है दोस्तों ये अपनी वैसम दिंचरिया शिये कुछ में अपने परिवार और शमद्यों के लिए आवश निकाले इसी दोस्तों आप तरा मुक्त और उर्जावान भी महशुर करेंगे अपनी परतिवा के दम पर आप अपनी अलग पैशान बनाने में भी यश में काम्याब रहेंगे और श्कुबानतों से यश में अगर आपकी शाधनी को लेकर बात करें तो दोस्तों किशी भी विपरित प्रिश्तिती में भावनों के आवश्मिया ना आएं कोई लक्ष आपकी आँकों से जोजल हो सकती है परते कारी को ठंडे दिमाग से सोच विजार करके ही करें साथी बचों की शमस्याओं के शमधान में अपना अवश्य सयोग दें यह आपके लिए आपके लिए आपको बदा दें कि भा होने आपके लिए तकलिफ दाइक हो रही थी दोस्तों उनको जिवन से दूर करना आपके लिए शमधा हो सकता है दोस्तों आपको बता दें कि जिवन सेली में बदलाव लाने के लिए आपके प्रतनी शमय जारी रहेंगे फिर वक्त का लिहाज याद रखना भी आपके दोस्तों आपको बदा दें कि किसी धार्मिक कारे के प्रति आपकी रूची रहेगी, शंतान की किसी एक्टिविटी से स्वेंग को गर्वित महसुद करेंगी, खर्चों के दिखता भी रहेंगी, प्रन्तु ये खर्चे कुछ बहतर और भई शमंदी सुवी जनाओं के लिए ह गवराये नहीं, और इसके साथ ही दोस्तों, कभी-कभी आपका शंकलानों शवाव बंते कारियों में जुकावट डाल सकता है, इसलिए दोस्तों ये जो समय है आपके लिए अपनी इस आदत पर कंट्रोल करने का प्रयाश करें, अपनी एक्छापूर्ति के लिए किसी भी उन परकार का रिक्स लेने की परविरती स्वेश में आपको दूर रहना चाहिए, और इसके साथ ही दोस्तों, आपके लिए समय होगी आपको बता दें कि दोस्तों, खुद को आर्थिक सोबरूप से शवल बनाने की आपकी कोशिश से शवल हो रही है, लेकिन दोस्तों, आपके भह शमंदी, सभी कारियों के रिए महत्पून रहने वाले हैं, और इसको प्रांतों से ये शमय, आपके लिए समय होगी, दोस्तों आपको बता दें, खुद से समाजिक समस्ता में, आपके अच्छे सयों की वज़शे, आपके शमय मान शमान भी बढ़ने वाले हैं, आप अपनी दिंचरिया से हटकर कुछ नए किरिय कलापों और ज्यान वर्तक बातों को शिकने में भी अपना शमय वयतित करेंगे, आपके व्यक्तिकत में ये शमी निखार अने वाले हैं, और इसके साथी दोस्तों ये शमी आर्थिक समस्या के कारण, आपको अपनी कुछ जिनाने अस्तगित भी करनी पर सकती है, किसी नईदिकी रिष्तिदार से शम्मनित कोई असुप सुचना मिलने शी मन में कुछ जो है वेराग्य जिसी इस्तिती भी उत्तपन हो शकती है, इसके साथी दोस्तों ये शमय आपके लिए जो समय होगी, दोस्तों आपको बता दे कि बनते हुए काम अचानक बिगड़ने के वजश्य आपको मन्सिक तकलीप का शामना भी करना होगा, फिर भी परस्तिती को पूरा समझ कर आगे बढ़ने की आपको आशकता होगी, आपको बदा दे कि आपकी किशी गलती के वजश्य ही आपको यह असफलता मिली है, इसे मि अमानों के आगमन से खुश्य नमा भातारुमी रहेगा तथा एक दूसरी के मेल मिला भैत्रियन दिंजर्या शे रहात आपको तेरे वाले हैं, और इसको प्राहत दोस्तों आपको बदा दे कि कुछ श्यमेच से आप श्वेंग का आत्म अवलोकन करने का जो प्रयाश कर रह हैंगे इसको प्राहत दोस्तों में आवांजित लोगों से कुछ दूरी बनाकर रखने आपके लिए उचित रहेंगे कुछ लोग आपकी छवी को खराब करने का श्यमेच प्रयाश भी करेंगे अपना वायवार श्यमित रखें क्रोथ और आवेश में इस्तितियां ज्याद अधिक नकार्तमग हो रही हो तो दोस्तों अपने आशपास की उर्जा को बदनने की कोशिट करें जिन व्यक्ति से अधिक नकार्तमगता प्राप्त होती है एसे लोगों से कुछ दिनों के लिए दूरियां बनाकर रखें यह आपके लिए बैतर होंगे आपको मिल रहें जो रखा बना लेना चाहिए ताकि दोस्तों समय का अधिक से अधिक फायदा उठाए जा सके परन्तु नोकरी तता वाईशाय में ध्यान रखें कि किसी परकार की वैस्ता में कोई दिक्कत भी आशकती है इसका आश्में आपको ध्यान रखने की आशकता होंगी इसके साथी दो दोस्तों बसरते आपको यश्मे ध्यान रखते हुए आपको उचित परिश्रम करने की आशकता होगी जो की आपको शबलता के राख पर ले जाने वाली है दोस्तों नोकरी में आपके जो भी कारें उच्चतर परिणाम भी यश्मी हासिल करेंगे इसके साथी दोस्तों यश जो समय है आपके लिए अत्रिक्त आई की भी सुब इस्ततियां बढ़ रही है और इसके चाहते दोस्तों यह में आपके वाईशाय के लिए समय होगे आपके के लिए समय होगे दोस्तों आपको बता दें कि नोकुरी और बिजन श्मी का महाल जो है अपने अनुकुल बनाने मे आप शक्चम रहेंगे शोपी हुए जमेदारियों का भी निर्वाहन आप यह में बहुती बखोबी तरिकेशे करने में काम्याब रहेंगे दोस्तों आपको बता दें कि जो समय है आपके लिए हो शकता है कि गोई दिकत आने पर आप अपने वश्यूलों और फिर स्रिधान करी रूप से चलती रहेंगी और चलते ही आपके लॉन गीघए आपके निलीजटuju समय होंग ढ़ें जमयाँ बता दें कि पर आपके लिए हो समयोंगे दोस्तों आपको बता दे कि अफेर्श के मामलों में आपको यश्मी शावधान रहने की आउशकता होंगी अपनी कोई गुप्त बात बाहर आशकती है जिसका दूस प्रभाव आपके बैवाई की जिवन पर भी पढ़ेगा तो दोस्तों यश्मी इन शावधान रहन की आउशकता होंगी शाथि अगर स्वास्त के बात करें तो दोस्तों यश्मी मोश्रम की वज़े से कोई अलर्जी होने की अशंका बन रही है बिना वज़ा लोगों से मेल जोल ना रखें यह आपके श्वास्त के लिए इसमें बैत रहोंगे और इसके उप्राद दोस्तों